क्या दोस्तों आप भी अपने फ़ोन में capcut ऐप का यूज़ करते हैं? और दोस्तों जब आप capcut ऐप के template वाले ऑप्शन पर जाते हैं तो दोस्तों वहाँ पर कुछ भी नहीं आता। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने फ़ोन में capcut की template का यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, capcut की template कहाँ milegi आपको, आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों बिना देर के स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने capcut ऐप को सुपर वीपीएन के साथ कनेक्ट करा लेना है। वीपीएन के साथ कनेक्ट करा लेने के बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में गूगल को ओपन करना है। गूगल को ओपन कर लेने के बाद दोस्तों आपको गूगल पर सर्च करना है CapCut templates. CapCut template search कर देने के बाद दोस्तों आपको ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा capcut templates dot com, आपको उस पर क्लिक करना है। capcut templates पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। दोस्तों आपको इसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और आपको दोस्तों नीचे की तरफ यहाँ पर trending templates देखने को मिल जाएंगी, जो कि अभी के टाइम पे इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा चल रही है। तो दोस्तों आप इनमें से किसी को भी क्लिक करके यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप जिसको यूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ पर नहीं है तो दोस्तों आप उसको ऊपर की तरफ सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक template सर्च करके दिखा देता हूँ। अभी के टाइम पे दोस्तों लोडिंग वाली template बहुत ज़्यादा सर्च में चल रही है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर ये लोडिंग वाली template सर्च करके दिखा देता हूँ। तो सिंपल दोस्तों मैंने वहाँ पर लोडिंग लिख कर सर्च कर दिया था। तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपकी जो लोडिंग वाली template है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ जाएगी। आपको दोस्तों नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा यूज template ऑन capcut, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों अब आपके जो template है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से डेमो के रूप में देखने को मिल जाएगा। आपको दोस्तों नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा यूज template, आपको इस पर क्लिक करना है। यूज़ template पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से अपने किसी भी एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिसको आप एडिट करना चाहते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपनी इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो सिंपली दोस्तों मैंने यहाँ पर अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ कि ये कैसे बनी है। तो सिंपली दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं जो हमारी वीडियो है वो बनकर तैयार हो गई है। अब दोस्तों आपको ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा राइट साइड में एक्सपोर्ट, आपको उस पर क्लिक करना है। एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा एक्सपोर्ट विदाउट वाटरमार्क, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपकी जो वीडियो है वो यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगी। यहाँ से एक्सपोर्ट होने के बाद दोस्तों वो आपको capcut ऐप के template वाले ऑप्शन पर देखने को मिल जाएगी, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपली दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर template का नेम भी आ गया है और जब भी मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो सिंपली दोस्तों आप भी अपने फ़ोन में कुछ इस ट्रिक का यूज़ करके capcut template बना सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर दोस्तों आपको हमारे वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि हमारे आने वाले वीडियो आपको टाइम से मिल जाए। मिलते हैं किसी अनदर वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.